Welcome guys, this is me Meera, आपका Learnex पर स्वागत है। आज मैं आपको सिखाने वाली हूँ द को इस्तेमाल करने के सही सही कॉन्सेप्ट्स, कहाँ कहाँ द यूज़ होता है, कहाँ द यूज़ नहीं होता है। इसके पहले कि मैं स्टार्ट करूँ, मैं आपको एक बेसिक कॉन्सेप्ट समझा देती हूँ जहाँ पे हम द डेफिनेटली इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, अब एक स्टेटमेंट है, I want to buy a phone. कौन सा फ़ोन पता है आपको? कौन सा फ़ोन? नहीं, बिकॉज ये जनरल स्टेटमेंट स्टेटमेंट था, आपको पता नहीं था कौन सा फ़ोन, मुझे भी नहीं पता है, बस खरीदना है, एक फ़ोन खरीदना है। तो मैंने क्या यूज़ किया? अ यूज़ किया। अब देखिए दूसरा sentence, I want to buy the iPhone. यहाँ पे क्या किया है मैंने, आपको बताया है कि द आईफोन, पर मैंने यहाँ पे मुझे ऐड करना पड़ेगा कौन सा मॉडल, क्योंकि अगर हम आईफोन के बारे में बात करें तो आई तो वॉवेल आता है, तो मुझे कहना चाहिए I want to buy an iPhone. वापस जनरल स्टेटमेंट में चला गया, एक कोई तो बस इसको कोई तो आईफोन खरीदना है, कौन सा खरीदना है पता नहीं। अब मैंने क्या बोला इसके पहले, I want to buy the iPhone, the new iPhone, और स्पेसिफाई किया। यहाँ पे आपको क्या पता चल रहा है? आपको ये पता चल रहा है कि जब भी मैं एक जनरल स्टेटमेंट के बारे में बात करती हूँ, मैं या तो अ ऐड करती हूँ या तो एन इस्तेमाल करती हूँ। पर जब भी मैं कुछ स्पेसिफिक बताती हूँ, the classroom, the camera, the yellow colour camera, the the gold iPhone, ठीक है, तो रोज गोल्ड आईफोन, तो मैं आपको स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन जब भी देती हूँ तब मैं ऐड करती हूँ द। आज से आप भी यही करोगे। इसके बावजूद भी इसके कुछ ऐसे रूल्स हैं, आठ यूज हैं, जिस रूल्स हैं जिससे आपको द का इस्तेमाल पता चल जाएगा सही कौन सा है, गलत कौन सा है। ठीक है, शुरू करते हैं लैंग्वेज से। तो अगर आप मुझे बोलना है I am fluent in language, बताओ कोई भी एक, इंग्लिश, ठीक है, इंग्लिश। तो क्या मैं यहाँ पे द ऐड कर सकती हूँ? यहाँ पे द ऐड हो सकता है इंग्लिश के आगे? नहीं हो सकता है, और वही है रूल। जब भी हम लैंग्वेज के बारे में बात करते हैं, भले ही वो कुछ भी हो, मैंने यहाँ पे इंग्लिश लिखा है, फ्रेंच ऐड कर दो, आप कुछ भी ऐड कर दो, ये याद रखना है whenever you talk about language, यानी जब भी आप लैंग्वेज के बारे में बात करो, द का इस्तेमाल नहीं होगा। ठीक है, आपको समझ में आया है ये पॉइंट? इजी है। आगे बढ़ते हैं अगले पॉइंट की तरफ, जो कि है jobs. My son wants to do a job. क्या मैंने क्या बोला मैंने? अ जॉब। अब आप पूछना कौन सा जॉब, तो I will say my son wants to become a pilot. I want to become a pilot. ठीक है, I want, what do I want? I want to become a pilot.
पायलट एक जॉब है ना, करेक्ट? या a sales person, a sales person, ठीक है, अ कस्टमर सर्विस एग्जीक्यूटिव। बार बार मैं कौन सा वर्ड रिपीट कर रही हूँ हर एक जॉब के आगे? ओ। तो आप बताइए, क्या जॉब के आगे जब भी हम जॉब्स के बारे में बात करें, क्या आप द का इस्तेमाल करोगे? नहीं करोगे द का इस्तेमाल, यहाँ पे द नहीं आता है। तो लैंग्वेज में द नहीं आता है, जॉब्स में नहीं द आता है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं प्रॉपर नाउन में ऐड होता है या नहीं। तो एक एग्जाम्पल ले लेते हैं कोई भी प्रॉपर नाउन का। मान लीजिए कोई भी हफ्ते का एक दिन ले लो, मंडे ले लो, ठीक है। तो अगर हम मंडे के बारे में बात करें तो I like to I I like Mondays, ठीक है, एक रैंडम स्टेटमेंट है कि मुझे मंडेज बहुत पसंद है। या फिर आप बोलो I like to go shopping on Monday या संडे। तो यहाँ पर भी अ का इस्तेमाल या द का इस्तेमाल कौन सा इस्तेमाल होता है बताइए? तो प्रॉपर नाउन में भी द का इस्तेमाल नहीं होता है। प्रॉपर नाउन में हाँ आप प्रेपोजिशन ज़रूर यूज़ कर सकते हो। तो for example we ran on Sunday, कहने का मतलब ये है कि हम संडे को भागने गए थे, ठीक है, रनिंग करने गए थे, एक्सरसाइज करने गए थे। यहाँ पे हमने किस का इस्तेमाल किया है? ऑन का इस्तेमाल किया है। ऑन क्या है? एक प्रेपोजिशन है, और संडे क्या है? एक प्रॉपर नाउन है। तो जब भी प्रॉपर नाउन्स आते हैं, जैसे कोई भी let us meet on Sunday, है ना, let us meet on Sunday, यहाँ पर भी ऑन आया, आया कि नहीं आया? तो याद रखना है प्रॉपर नाउन में भी द नहीं आता। तो लैंग्वेज में नहीं आता, जॉब्स में नहीं आता, प्रॉपर नाउन में आता नहीं आता। अब देखते हैं मील्स में। तो मील्स की जब आप बात करते हैं तो हम मान लीजिए ब्रेकफास्ट है, ब्रंच है, लंच है, डिनर है, है कि नहीं, टी टाइम है। तो जब भी मील्स के बारे में बात करोगे, I like eating breakfast, आया द? आया नहीं आया। तो अगर हम जनरल, पर ये स्टेटमेंट भी तो जनरल है गाइस, है कि नहीं? I like eating breakfast मतलब क्या? एक जनरल स्टेटमेंट है, कोई स्पेसिफिक बताया मैंने? रुकिए अब बता दी हूँ स्पेसिफिक, अब कंफ्यूज करती हूँ आपको मैं थोड़ा सा। अब मैं इसी स्टेटमेंट को आगे लेके जाऊंगी।
मान लीजिए कल एक पार्टी थी मेरे घर में, ठीक है, और हम सारे फैमिली मिलके उस पार्टी में चले गए और नेक्स्ट डे हम लोग ब्रेकफास्ट टेबल पे, क्योंकि मुझे ब्रेकफास्ट तो पसंद है, मैंने बोल दिया यहाँ पे, तो हम ब्रेकफास्ट टेबल पे बैठे हैं सब सारे लोग और मैंने बोल दिया सबको कि आई लाइक द डिनर. हाँ, मैंने क्या बोला, मुझे वो डिनर पसंद आया। क्या समझ में आया आपको? स्टोरी तो पता दी, आपको ये समझ में आया कि जो मैं कल के डिनर के बारे में बात कर रही थी जहाँ हम गए थे, उसी के बारे में ब्रेकफास्ट टेबल पे आज बात कर रही हूँ। यानी मैंने क्या कर दिया, जनरलाइज स्टेटमेंट को बना दिया स्पेसिफिक। तो जब भी आप स्पेसिफाई करोगे, थोड़ा सा नीचे लिखती हूँ मैं ताकि अगर मुझे यहाँ पे लिखना है, स्पेसिफाई करोगे आई लाइक्ड द डिनर, तो जब स्पेसिफाई करोगे, सॉरी आपको समझ में नहीं आया होगा इसलिए मैंने फिर से लिख दिया वो। स्पेसिफाई करोगे तो आप द लिख सकते हो, द लंच, द डिनर, ताकि मुझे पता चले कि अच्छा आप उस लंच या उस डिनर के बारे में बात कर रहे थे। लेकिन general statement no the, got it? General statement no the, specific yes the. <laughs> ठीक है। अभी अनकाउंटेबल नाउन्स, अनकाउंटेबल नाउन्स वो होते हैं जिनके आगे एस नहीं लगता, ठीक है। सॉल्ट, सॉल्ट के आगे एस नहीं लगता। पास्ता, पास्ता आप गिन नहीं सकते हो, एक पास्ता, दो पास्ता, तीन पास्ता, चार, नहीं गिन सकते। तो ये भी बन गया अनकाउंटेबल। तो इसी का एग्जाम्पल ले लेते हैं। तो हम अनकाउंटेबल नाउन के बारे में अगर बात करें, एक स्टेटमेंट ले लो, शी मेड पास्ता, ठीक है, शी कुक्ड पास्ता। यहाँ पे भी गाइस द का इस्तेमाल नहीं होगा, याद रखना है, जहाँ पे भी अनकाउंटेबल नाउन्स आते हैं वहाँ पे द का इस्तेमाल नहीं हो सकता है, अनलेस एंड अनटिल स्पेसिफाई नहीं करो। अगर मैं स्पेसिफाई करना चाहती हूँ, I like the pasta you made, मैं वेट करूँगी। अगर आप आधा अधूरा सेंटेंस बोलोगे ना, आई लाइक द पास्ता, कौन सा पास्ता बताओ तो, कौन सा पास्ता, यानी आपको स्पेसिफाई करना पड़ेगा, तभी आप यूज कर सकते हो द। सेम सिस्टम, रिपीट नहीं करूँगी, specify the pasta, general नो, लेकिन स्पेसिफाई करोगे द पास्ता, ठीक है। पर ऑफ कोर्स यहाँ पे एक मील के बारे में बात हो रही है, इसलिए मुझे पता चल जाएगा कि स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन है, ठीक है। लेट्स मूव ऑन, कॉन्सेप्ट्स के बारे में सीखते हैं। अब कॉन्सेप्ट मतलब क्या? एक एब्स्ट्रैक्ट कॉन्सेप्ट होता है, जैसे कि लव एक एब्स्ट्रैक्ट कॉन्सेप्ट है, फिर इंफॉर्मेशन, गाइडेंस, मैं यहाँ पे लिख देती हूँ। ये सारे कॉन्सेप्ट्स हैं, राइट। तो अभी आप जब भी बोलोगे the information that you gave me, क्या कहा मैंने? The information that you gave me, जो इंफॉर्मेशन आपने मुझे दी, मतलब एक स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन आपने मुझे दी होगी कि अच्छा फ्लाइट ये पकड़ लो अगर आपको यहाँ जाना है, मैं उसके बारे में बात कर रही हूँ, तब मैंने यूज़ किया the. The love, the love between both of them, उनके बीच का प्यार स्पेसिफाई है, स्पेसिफिक है। तो जब हम स्पेसिफिक करो, क-, लिखेंगे तब द इसमें आएगा, लेकिन आपको पूरा सेंटेंस कंप्लीट करना पड़ेगा, आपको बताना पड़ेगा क्या है स्पेसिफिकेशन। लेकिन जनरल टर्म्स में अगर आप बात करो तो द नहीं आता है ऐसे कॉन्सेप्ट्स के आगे जहाँ पे कॉन्सेप्ट एब्स्ट्रैक्ट है। Only and only specific terms में आता है, जनरल टर्म में द नहीं आता है, ठीक है। मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया है in a sentence. Now if I want to say, अगर मुझे बोलना है I like, I like love, तो क्या मैं बोल सकती हूँ द लव? अगर मुझे बोलना है तो मुझे सेंटेंस पूरा करना होगा, आपको एक स्पेसिफिक स्टोरी बतानी होगी। आई लाइक गिविंग इंफॉर्मेशन, कौन सी इंफॉर्मेशन पकड़ लिया ना, जैसे ही कौन सी इंफॉर्मेशन आता है तो मैं स्पेसिफाई करूंगी the information about flights, about food. Got it? Perfect. Concept से मूव करते हैं आगे, जो कि है कंट्रीज। ये तो सबसे बड़ा कंफ्यूजन है, मूवीज में भी दिखा दिया है कि एक्ट्रेस पूछ रही है कि यार इनके कंट्री के आगे आप द ऐड कर सकते हो, हमारे कंट्री के आगे क्यों नहीं? तो इसीलिए नहीं, क्योंकि उनके कंट्रीज, बहुत सारे कंट्रीज मिलाकर एक कंट्री बनी है, तभी उनको कहते हैं the USA, the UK, the UAE. एक और इंफॉर्मेशन दे देती हूँ आपको, ऐसे जो भी आइलैंड्स होते हैं ना, आइलैंड से बनती है एक कंट्री, उनमें भी आप द ऐड करते हो, जैसे the Virgin Islands, Virginia Islands या द फिलीपींस, इसमें आप द ऐड करते हो। मैं यहाँ पे लिखूंगी नहीं, बट आपको इसके अलावा अगर कोई भी कंट्री के बारे में बात करनी है, जैसे, um, स्पेन, ठीक है, इंग्लैंड, India, <laughs> France, और कोई याद आ रहे हैं? इनके आगे नहीं ऐड होता है द, लेकिन जैसे मैंने आपको रूल बता दिया, एक्सेप्शंस है, इनके आगे ऐड होता है। ठीक है, अब फेयर फेयर है कि क्यों इनके आगे द है, हमारे आगे द नहीं है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट रूल की तरफ, जो कि है प्लैनेट्स। तो मैं ये आपको बताना चाहती हूँ, मैंने ये प्लैनेट इसीलिए लिखा है क्योंकि ये वन ऑफ अ काइंड है। अभी तक हमें पता नहीं है कि और कहीं ये है या नहीं, लेकिन हमारे हिसाब से हमें जितना पता है, एक ही सन है, एक ही मून है, एक ही मार्स है और एक ही अर्थ है। है कि नहीं? वन ऑफ अ काइंड, इनके जैसा और कोई है नहीं, इसीलिए इनके आगे द ऐड होता है। Okay, the moon, the sun, the earth, ठीक है। और एक कॉन्सेप्ट है जो कि वन ऑफ अ काइंड है, इसके जैसा और दूसरा है ही नहीं। बता सकते हो क्या है? वो है इंटरनेट। मतलब उसी की वजह से तो हम मिल रहे हैं आज, राइट? तो इंटरनेट ऐसी चीज़ है जो कि दुनिया में और एक और इंटरनेट एग्जिस्ट नहीं करता है अभी तक, तो एटलीस्ट अभी तक। तो इसीलिए इसके भी आगे इंटरनेट के आगे भी द ऐड होगा। ये याद रखना, ये प्लैनेट नहीं है, मैं जानती हूँ, लेकिन मैं इंफॉर्मेशन दे रही हूँ आपको। कौन सी इंफॉर्मेशन? <laughs> द ऐड हो गया नहीं, ठीक है, द इंटरनेट. मेक श्योर आप ये याद रखो कि इंटरनेट के आगे हमने द ऐड किया है, ठीक है, ये करेक्ट है। तो ये थे आपके द के रूल्स। इतने सारे रूल्स हैं, लेकिन बहुत ही आसान है, बहुत ही सिंपल है। इसका आप ध्यान में रखो, इसको आप यूज़ करना, ठीक है। तो गाइज आज के लिए बस इतना ही। मैं आपको जल्दी मिलूंगी एक और इंटरेस्टिंग लेसन के साथ। तब तक आप प्लीज़ प्रैक्टिस कीजिए, smile, spread love. This is me Meera signing off for the day guys. Bye.